hello friend Aaj ham banaenge हरे मटर से बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी सा नाश्ता। तो चलिए उसे बनाना हम शुरू करते हैं। बनाने के लिए देखिए हमने यहाँ पर लिया है 250 ग्राम गेहूं का आटा और उसमें हमने डाला है थोड़ा सा नमक और डाल रहे हैं इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। जैसे पूड़ी पराठे का होता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमें डो तैयार करना है। इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम डो रेडी कर लेंगे। ये देखिए हमारा डो रेडी हो चुका है। अब इसे हम रख देते हैं साइड में और करते हैं अपनी दूसरी तैयारी। उसके लिए देखिए हमने गैस पर रख लिया एक पैन। पैन में डाला है टू टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। अब इसमें हम डाल रहे हैं थोड़ा सा सौंफ, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा मेथी दाना, थोड़ा सा साबुत धनिया। ये चार चीज़ें हमें इसमें डालनी हैं और ये चारों चीज़ें साबुत होनी चाहिए। अब इसे हम थोड़ी देर रोस्ट होने देते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम थोड़ी देर इसे रोस्ट होने देंगे। उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं अदरक लहसुन कूट कर। अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं डालना है, यहाँ पर हमें अदरक लहसुन कूट कर ही डालना है। इसे हम खलबत्ते में कूट कर डालेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे अपने फ्रेश मटर छिले हुए। ये फ्रोज़न मटर नहीं है, अभी तो सर्दियों का सीज़न है तो ताज़े मटर मिल रहे हैं, वही मटर है। अब हम अपने मटर को पकने देंगे। पकने के लिए हम इसमें डाल देंगे टेस्ट अनुसार नमक। नमक डालकर ये देखिए हम इसे मिक्स कर देते हैं और थोड़ी देर इसे हम ढक कर छोड़ देंगे, तब तक जब तक ये हमारा मटर सॉफ्ट नहीं हो जाता। हम इसे ढक कर छोड़ देंगे। तो देखिए यहाँ पर थोड़ी देर हो चुका है और मटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं कुछ मसाले। यहाँ पर डाल रहे हैं हमने हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डाल देंगे हम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर, जिससे कि ये थोड़ा चटपटा हो। थोड़ी देर इसे भून लेंगे। ये देखिए हमने इसे भून लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे दो उबले हुए आलू। ये देखिए ये उबले हुए आलू हैं और इसे हमने मैश कर लिया है और इसे हम मिक्स कर देते हैं। इसमें अच्छी तरीके से इसे हम मिक्स कर देंगे, बिल्कुल मैश करते हुए। ये देखिए हमने इसे मिक्स कर दिया है। अब इसे हम थोड़ी देर भून लेते हैं, जिससे आलू हमारा अच्छी तरीके से भुन जाए। बस दो से तीन मिनट हम इसे भूनेंगे। तो देखिए ये भुन चुका है। अब इसे हम ठंडा होने देते हैं। ऊपर से डाल देते हैं थोड़ा सा हरा धनिया और मिक्स कर देते हैं।
ये देखिए, हमने इसे मिक्स कर दिया। अब देखिए यहाँ पर हमारा आटा रेडी हो चुका है। थोड़ी देर हमने इसे रख दिया था, अब ये रेडी हो चुका है। इसे हम थोड़ी देर इसी तरीके से मसल लेते हैं ताकि ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। अब हम अपने आटा में से इस तरीके से छोटे-छोटे से लोइयाँ तोड़ेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम इसे तोड़ लेंगे। सारी लोइयाँ हमने यहाँ पर तोड़ लिया है। अब इसमें से हम इसे गोल गोल कर देंगे। सारी लोइयों को हमने यहाँ पे गोल कर लिया है और यहाँ पर लिया एक प्लेट में हमने आटा और इस तरीके से हम दो लोइयों को एक साथ जोड़ते हुए हथेलियों की मदद से इस तरीके से हम इसे फैलाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से फैला देंगे हम। इसी तरीके से हम सारे बना लेते हैं। तो देखिए, यहाँ पर हमने सारे बना लिया है। अब हमने जो दो पार्ट था उसमें से एक पार्ट लिया है और उसके ऊपर हम लगाएंगे रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल की जगह आप यहाँ पर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। चारों तरफ हम अच्छी तरीके से लगाएंगे और जो दूसरा पार्ट है हम उस पर आटा स्प्रिंकल करेंगे, इस तरीके से लगा देंगे और दूसरे के ऊपर इस तरीके से रख देंगे। सारे हम इसी तरीके से बनाकर रख लेते हैं। तो हमने सारे बना लिए। अब उसमें से हमने एक लिया है और इस तरीके से हम इसे बेलेंगे। जैसे हम रोटी बेलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसे बेलना है। जितना पतला आप बेल सके उतना पतला आप इसे बेलिए। ये देखिए, हमने इसे बेल लिया है। अब यहाँ पर हमारा तवा हो चुका है गरम। अब हम इसे रख देते हैं तवे पे और इसे हमें बहुत ज़्यादा देर तक नहीं सेकना है, बस एक मिनट मुश्किल से लगेगा इसे सेकने में। ये देखिए, अब हमने इसे पलट दिया है। दूसरी साइड भी हल्का सा सेक लेते हैं। ये देखिए, बस इसी तरीके से हम सारे सेक लेंगे। अब देखिए, हम इसको अलग करेंगे। ये देखिए, बहुत ही आसानी से ये अलग हो जाता है, बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। अब उसमें से हमने एक पार्ट लिया है और इस तरीके से हम पटरे पे उल्टा करके रखेंगे और इसके ऊपर हमने जो फिलिंग बनाई है ना, बस वही हम रखेंगे इस तरीके से फिलिंग को और इसे हमें रोल करना है। ये देखिए, इस तरीके से हम दबा देंगे और दूसरी साइड से भी, ताकि ये पैक हो जाए अच्छी तरीके से। अब यहाँ पर हम लगाएंगे आटा का घोल। यहाँ पर हमने मैदा का इस्तेमाल नहीं किया, हमने थोड़ा सा आटा लिया और पानी, बस इस तरीके से इसका घोल तैयार कर लिया है इसे चिपकाने के लिए। तो ये देखिए, इस तरीके से हम इसे चिपका देंगे और रख देंगे एक साइड में। तब तक सारे बनकर हमारे रेडी हो चुके हैं। यहाँ पर हमारा तेल हो चुका है गरम। अब इसमें हम डाल देंगे अपनी सारी रोल को फ्राई होने के लिए।
अब ये फ्राई होने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा और इस तरीके से आप जब बनाएंगे तो ये तेल भी बहुत कम सोखता है, बिल्कुल भी तेल नहीं अब्जॉर्ब करेगा और बहुत जल्दी से फ्राई हो जाएगा और crispy बहुत ज़्यादा होगा। तो friend इस तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा। आप एक बार बनाएंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कितना crispy होता है और तेल भी नहीं लगता बहुत ज़्यादा। इस तरीके से हम इसे गोल्डन होने देते हैं। देखिए एक साइड हो चुका है, अब इसे हम पलट देते हैं और दूसरी साइड भी सेक लेंगे। ये देखिए, तो देखिए यहाँ पे दूसरी साइड भी सिक चुकी है अच्छी तरीके से, काफ़ी crispy हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में। तो देखिए हमने यहाँ पर निकाल लिए हैं, कितना अच्छा लग रहा है ना। मैं इसे आपको काट कर भी दिखाती हूँ कि कितनी crispy बनी है और कितनी अच्छी लग रही है। खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। ये देखिए फीलिंग भी हमारी भरपूर है और कितना अच्छा लग रहा खाने में टेस्टी ये इतना ज़्यादा है कि आप अगर इसे एक बार बनाएंगे तो हमेशा ही बनाना चाहेंगे। और इस तरीके से आप बनाएंगे तो ये थोड़ा हेल्दी भी होगा क्योंकि हम gehun ke aate से बना रहे हैं, मैदे से नहीं। तो friend इस तरीके से एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.